Hi everyone, welcome back to my channel. My name is Anil और लारावेल की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं Flash Session की। Flash Session नॉर्मल Session से थोड़ा सा अलग तरीके से काम करता है, सो ये भी हम देखेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं इस वीडियो के पॉइंट्स की। Flash Session होता क्या है, इसके अंदर इसके अंदर डाटा को स्टोर कैसे कर सकते हैं, डाटा को गेट कैसे कर सकते हैं, डाटा को डिलीट कैसे कर सकते हैं। और लास्ट के अंदर मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा, आप चाहो तो उस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स के अंदर अटेम्प्ट भी कर सकते हो। सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन, Flash Session होता क्या है? देखो, जो हमारा नॉर्मल Session होता है उसको हम बार बार यूज़ कर सकते हैं स्टोर करने के बाद, बट Flash Session को आप एक बार ही यूज़ कर सकते हो। एक बार इसको सेट करोगे, जैसे ही आप अपने पेज को रिफ्रेश करोगे, राइट, तभी के तभी वो Session गायब हो जाएगा, यानी कि एक बार के लिए यूज़ होता है वो वाला। आपको करके दिखाऊंगा कि जैसे ही आप उसको सेकंड टाइम यूज़ करने की कोशिश करते हो तो वहाँ से फ्लश हो जाता है। अच्छा, इसका यूज़ क्या रहेगा? देखो, कई बार ऐसा होता है कि हम कुछ डाटा को सेव वगैरह करते हैं तो हमें दूसरे पेज पे जाने के बाद हमें एक टोस्ट या फिर एक मैसेज दिखाना होता है, जैसे कि data has been saved, email has been sent, इस तरीके से कुछ भी मैसेज दिखाना होता है। और वो बस एक बार के लिए ही दिखाना होता है, क्योंकि जस्ट अभी हमने डाटा को एंटर करा होता है और बाद में वो क्लीन कर देते हैं। तो ये Flash Session अपने आप क्लीन हो जाता है, इसको हमें हटाने की जरूरत नहीं पड़ती है, राइट। सो अब हम स्टार्ट करते हैं कोड के साथ में। कोड के लिए हमें क्या क्या चाहिए? एक व्यू चाहिए और एक कंट्रोलर चाहिए, और इनके हमें दोनों के लिए राउट्स भी चाहिए। सो सबसे पहले मैं यहाँ पे आता हूँ, एप्लीकेशन के अंदर रिसोर्स के अंदर जाऊँगा, व्यूज़ के अंदर जाऊँगा और यहाँ पे एक पेज बना लेता हूँ। इस पेज का मैं नाम लिखता हूँ स्टोर यूज़र करके बना देता हूँ, store user dot blade dot P H P. एक हम जस्ट नॉर्मल फॉर्म बनाएंगे, उस फॉर्म के ऊपर हम डेटाबेस के अंदर ऐसा प्रिटेंड करेंगे, एक्चुअल में सेव नहीं करवाएंगे, बट मैं आपको दिखा दूंगा पूरा प्रोसेस करके, ताकि आपको ऐसा लगे कि डेटाबेस के अंदर सेव हो रहा है और Flash Session का आपको एक्चुअल यूज पता चल जाएगा, राइट। सो यहाँ पे हम लेंगे ऐड न्यू मेंबर, राइट, और यहाँ पे हम एक एच टी एम एल फॉर्म बनाते हैं, सॉरी एक फॉर्म बनाएंगे और फॉर्म के अंदर हम बेसिकली कुछ फील्ड ले लेंगे। लेट्स से मैंने यहाँ पे इनपुट फील्ड ले ली है एक, जिसका मैं नेम रखता हूँ यूज़र, प्लेस होल्डर में लिख सकता हूँ लिख सकता हूँ एंटर यूज़र नेम, और यहाँ पे मैं कुछ बी आर टैग ले लेता हूँ ताकि थोड़ा सा स्पेस बना रहे, क्योंकि हम सी एस एस पे तो हम ज़्यादा काम करेंगे नहीं इस वीडियो के अंदर, इसीलिए। तो सेकंड, थर्ड, तीन बना दिए मैंने। सेकंड मेरा पासवर्ड हो जाएगा और एक मेरा ईमेल हो जाएगा, राइट। सो यहाँ पे भी मैं इसका नाम पासवर्ड दे देता हूँ और यहाँ पे हो जाएगा ईमेल, और यहाँ पे मैं टेक्स्ट भी चेंज कर देता हूँ।
और सिमिलरली यहाँ पे मैं ईमेल लिख देता हूँ, राइट। और लास्ट में हमें एक यहाँ पे बटन चाहिए, बटन के ऊपर हम लिखेंगे ऐड यूज़र और जस्ट सिंपली हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, टाइप डिफाइन करेंगे इसका, और टाइप इसका आप वैसे तो कोई भी ले सकते हो, बट हम सबमिट ही लेते हैं जब हम फॉर्म यूज़ करते हैं तो, राइट। और अब इसका मेथड हमारा मेथड रहेगा हमारा पोस्ट, राइट। पूरा फॉर्म हमारा रेडी है। अब मैं जाता हूँ वेब डॉट पी एच पी के ऊपर इसका राउट डिफाइन करने के लिए। सो लेट्स ओपन इट, और मैं यहाँ पे लिखूंगा राउट कोलन कोलन व्यू, और इसके अंदर मैं दो पाथ दूंगा। पहला होगा लेट से मैं इसका नाम रख देता हूँ स्टोर ऐसा कुछ, और यहाँ पे मैं इसका पेज का नाम दे देता हूँ store user, my bad, right. और अब इसको हम एक्सेस करके देखते हैं कि क्या हम इस पेज को एक्सेस कर पा रहे हैं। सो, यहाँ पे भी देख सकते हैं हम डायरेक्टली, और यहाँ पे लिखेंगे हम यूज़र, क्या सॉरी इसको हमें स्टोर देने की ज़रूरत है क्योंकि स्टोर के ऊपर हमने पेज को एक्सेस कर लिया है। तो हमारे पास तीन फील्ड आ रही हैं। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे कंट्रोलर डिफाइन करता हूँ। सो यहाँ पे कंट्रोलर डिफाइन करने के लिए लिखूंगा P H P artisan make controller और कंट्रोलर का नाम। सो लेट्स से मैं यहाँ पे कंट्रोलर का नाम लिखता हूँ स्टोर कंट्रोलर और एंटर करता हूँ तो मेरा स्टोर कंट्रोलर बन गया है। और ये आपको मिलेगा ऐप के अंदर जाके, एच टी टी पी के अंदर जाके, कंट्रोलर में जाके, यहाँ पे। और अब मैं यहाँ पे एक फंक्शन बनाऊंगा। इस फंक्शन का मैं कुछ भी नाम रख सकता हूँ, लेट से स्टोर ही रख देता हूँ, स्टोर मेंबर कर देता हूँ क्योंकि स्टोर कुछ बाय डिफॉल्ट फंक्शन ना हो, राइट। और यहाँ पे जब भी हमें फॉर्म से रिक्वेस्ट लेनी होती है तो रिक्वेस्ट टाइप का एक पैरामीटर पास करते हैं। रिक्वेस्ट टाइप हमने बना दिया और पैरामीटर का नाम भी हमने डिफाइन कर दिया है। और अभी के लिए मैं यहाँ पे रिटर्न करता हूँ डॉलर रिक्वेस्ट इनपुट, और इनपुट के अंदर हम पूरा पूरा इनपुट ही प्रिंट करवा लेते हैं। एक चीज़ में प्रिंट करवाने की जरूरत है नहीं स्टार्टिंग के अंदर, बाद में हम एक चीज़ भी प्रिंट करवा लेंगे। अब मैं इसको यहाँ पे इंपोर्ट करूँगा, यहाँ पे लिखूंगा use app H T T P controller, और कंट्रोलर्स के बाद मैं यहाँ पे लगाऊंगा यूज़र कंट्रोलर, राइट।
सो ऑलराइट, आ सॉरी, यहाँ पे यूज़र कंट्रोलर नहीं था, इसका नाम एक्चुअली स्टोर कंट्रोलर था। सो मैं यहाँ पे लिखता हूँ स्टोर कंट्रोलर, राइट, जो हमने यहाँ पे बनाया है। सो, इसके लिए भी हम राउट बनाते हैं। अब, अब इसके लिए राउट बनाने के लिए हमें उसी तरीके से पोस्ट रिक्वेस्ट डिफाइन करनी पड़ेगी, क्योंकि हमारा ये पोस्ट टाइप की रिक्वेस्ट हम सेंड करने वाले हैं। सो, यहाँ पे मैं लगा देता हूँ स्टोर कंट्रोलर, या फिर आप ठीक है स्टोर कंट्रोलर ही लिख देते हैं इसका नाम। देन हम यहाँ पे सेकंड पैरामीटर लेंगे और इसके अंदर हम यहाँ पे डिफाइन करेंगे हमारी कंट्रोलर का नाम और इसको बताएंगे ये क्लास है। देन सेकंड पैरामीटर के अंदर जो हमने यहाँ पे इसका फंक्शन का नाम लिया हुआ है ये वाला डिफाइन करेंगे, राइट। और इस तरीके से हमारा यहाँ पे स्टोर का कंट्रोलर का नाम भी डिफाइन हो गया। अब इसको आप यूज़ करेंगे इसके एक्शन के अंदर। यहाँ पे एक चीज़ और आपको ध्यान रखनी होगी, इसके अंदर आपको C S R F token भी पास करना पड़ेगा। तो लिखो यहाँ पे at the rate C S R F, right. अब हम यहाँ पे रिफ्रेश करके देखते हैं। ऑलराइट, सो यहाँ पे कोट्स आ गए हैं, कोट्स को मुझे हटाना है, की ज़रूरत नहीं है हमें। और अब मैं इसको सबमिट करने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पे लिखता हूँ अनिल और password one two three, email address में यहाँ पे लिख देता हूँ Anil at the rate test dot com, submit करता हूँ। सो यहाँ पे इसको कुछ मिला नहीं है। लेट मी चेक इसको क्या नहीं मिला, स्टोर कंट्रोलर्स, बिकॉज यहाँ पे कंट्रोलर्स नहीं है, कंट्रोलर है, माय बैड। इस तरीके से हम इसका नाम भी चेंज कर सकते हैं। देन हम इसको रिफ्रेश करते हैं और आप देख सकते हो कि डाटा हमारा पूरा का पूरा सेव हो गया। एक बार फिर से देख लेते हैं कि एक बार बीच में हमारा कंट्रोलर काम नहीं कर रहा था। तो यहाँ पे अनिल पासवर्ड वन टू थ्री और at the rate Anil at the rate test dot com. So यहाँ पे सबमिट हो चुका है, आप देख सकते हो सारा का सारा तरीके से काम कर रहा है। अब इसको देखो, जब Session में स्टोर करते हैं और Flash Session में स्टोर करते हैं ज़्यादा फर्क नहीं रहता, जस्ट फ़र्क इतना सा रहता है कि हमें इसको एक अ, अलग फंक्शन में यूज़ करना होता है, राइट। अब मैं यहाँ पे जो मेरा यूज़र आ रहा है, मैं यूज़र का नाम स्टोर करवाना चाहता हूँ, राइट, और यहाँ पे इस तरीके से लिख दूंगा और यहाँ मैं लिखूंगा डॉलर डेटा। अब यहाँ पे इक्वल टू साइन लगा सकते हैं हम। अब मैं यहाँ पे लगाऊंगा डॉलर रिक्वेस्ट Session, Session के बाद हम यहाँ पे लिखेंगे नॉर्मली हमारे फंक्शन का नाम विच इज़ फ्लैश। पहले हम यहाँ पे पुट यूज़ करते थे जब हम नॉर्मल Session यूज़ करते थे, Flash Session के केस के अंदर हम यहाँ पे फ्लैश फंक्शन यूज़ करेंगे। इसके अंदर भी दो चीज़ें होंगी, वही एक की का नाम विच इज़ यूज़र और दूसरा हम इसमें स्टोर क्या करवाना चाहते हैं, डॉलर डाटा हम इसमें स्टोर करवाना चाहते हैं, राइट। और जैसे ये हो जाएगा कंप्लीट तो हम इसको रिटर्न कर देंगे। कहाँ पे हम इसको रिटर्न करेंगे, आ, जो हमारा वापस से स्टोर वाला पेज था उसके ऊपर। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा व्यू और व्यू के अंदर मैं जो इसका राउट होता है उसके ऊपर रिडायरेक्ट करेंगे स्टोर, राइट। सो यहाँ पे जस्ट हमें करना है रीडायरेक्ट व्यू की हमें यहाँ पे ज़रूरत है नहीं क्योंकि अदरवाइज इसी के अंदर ऐड हो जाएगा। सो जस्ट राइट here redirect store, right. और जैसे स्टोर पेज के ऊपर आएगा तो हमें यहाँ पे एक चीज़ दिखानी है। एक, आ, सबसे पहले हम इफ़ कंडीशन ले लेते हैं। If session colon colon has, अगर Session के अंदर है यूज़र, अगर वो प्रेजेंट करता है तो अब यहाँ पे लिखेंगे हम एच थ्री टैग और यहाँ पे लिख देंगे डेटा सेव्ड फॉर कॉल, और इस तरीके से हम लिखेंगे यहाँ पे Session, और Session का फंक्शन का नाम होता है हमारा, यहाँ पे एज एन नॉर्मल फंक्शन के अंदर यहाँ पे पास कर देंगे यूज़र वाली की, राइट, कि अब इस यूज़र से हमारा डाटा स्टोर हो जाएगा। और लास्ट में लिखेंगे at the rate and if, right. So अब इसको हम चेक करते हैं। एक चीज़ और, अगर आप चाहो तो यहाँ पे आपको हैज़ चेक करने की एक्चुअली ज़रूरत है भी नहीं, आप नॉर्मली इस तरीके से यूज़र चेक कर सकते हो कि क्या इसके अंदर डाटा है या नहीं इसकी के अंदर, राइट। तो ये भी काम करेगा, there is no problem. So अब मैं इसको वापस से लेके जाता हूँ स्टोर वाले पेज के ऊपर, और जहाँ पे मैं एंट्री करता हूँ लेट से Anil, password is one two three and email address is something. जैसे मैं यहाँ पे सेव करूँगा तो आपको यहाँ पे दिख रहा है data saved for Anil for a moment. अब मैं इसको रिफ्रेश कर देता हूँ तो ये गायब हो जाता है, क्योंकि जस्ट एक बार रिफ्रेश करने के बाद में हमारा Session गायब हो गया। अब मैं फिर से एक बार सेव करता हूँ, लेट्स मैंने ब्रूस के लिए सेव कर दिया, password is something and email address is something like this, और मैं एंटर करता हूँ तो आप देख सकते हो डेटा सेव्ड फॉर ब्रूस, ये एक बार आता है, जैसे मैं इसको रिफ्रेश करूँगा ये डाटा गायब हो जाएगा। सो, इसी तरीके से, क्योंकि देखो एक बार के लिए हमें बताना होता है ना यूज़र को कि डाटा सेव हो चुका है जो लास्ट का आपने सेव कराने की कोशिश की थी, तो इसलिए हमें एक बार दिखाने की जरूरत होती है, बार बार दिखाने की जरूरत होती है नहीं, राइट। सो ये एक बेसिक tutorial था Flash Session के लिए। सो, अब इसका क्वेश्चन ये है मेरे वाला, लेट्स से कि हमने एक बार के लिए इसको रिफ्रेश कर दिया और जहाँ जहाँ से डाटा गायब हो गया, क्या हम ऐसा भी कर सकते हैं कि रिफ्रेश करने के ऊपर हम इसको एक बार के लिए एक्सटेंड करवा दें, उसी टाइम हम ये बता दें कि यार प्लीज़ एक बार और चल जा, कुछ ऐसा फंक्शन या फिर कुछ ऐसी प्रॉपर्टी लगा दें कि वो दो बार रिफ्रेश होने के ऊपर गायब हो या फिर तीन बार रिफ्रेश होने के ऊपर गायब हो, राइट। इसका आप चाहो तो आंसर कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट कर सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। Bye bye, take care.